हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Cloning. Cloning जो कि Animal Biotechnology में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और एनिमल Cloning के थ्रू हमें डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ Cloning भी पता चले थे, जिससे हम Cloning को एज अ थेरेप्यूटिकल रेमेडी भी यूज़ कर सकते हैं, ये हमें Cloning के एक्सपेरिमेंट से पता चला। और यहाँ पे हम एक कंप्लीट एनिमल को कैसे बायोरिएक्टर के फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं, ये Cloning के थ्रू ही हम जान पाए। ओके, तो Cloning क्या चीज़ है और clones क्या होते हैं, इनको आज समझने की कोशिश करते हैं। ठीक, अभी हम यहाँ पे कुछ डायग्राम पिक्स देख रहे हैं। तो this one is the Dolly, जो कि काफ़ी फेमस एक क्लोन था। ये कॉपी कैट है, जिस जो आपका again a kind of a domestic clone, domestic pets जो होते हैं उनका एक फर्स्ट प्रूव्ड क्लोन बनाया गया था। और ये टाइम मैगजीन का कवर पेज है जिसके थ्रू ये बताने की कोशिश की गई थी कि जो आपकी Cloning है वो किस हद तक कारगर है और किस तरीके से मैनकाइंड को ये बेनिफिट्स देती है या फिर सर्टेन काइंड ऑफ लॉसेस होते हैं मैनकाइंड को, ये इसके थ्रू बताने की कोशिश की गई थी। ठीक है, तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे what is the cloning. Basically जो टर्म Cloning है वो हर्बर्ट जे वेबर के द्वारा दिया गया था। और ये, ये जो Cloning प्रक्रिया है ये है क्या? तो Cloning प्रक्रिया से मिलने वाली जो हमें इंडिविजुअल्स होते हैं वो clones कहलाते हैं। ठीक है ना। Cloning प्रक्रिया क्या है? Cloning एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम किसी भी जीन का, टिश्यू का या फिर एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म का जेनेटिकली आइडेंटिकल कॉपी क्रिएट करते हैं। ठीक है ना। किसी भी जीन, टिश्यू, सेल या कंप्लीट ऑर्गेनिज्म का जेनेटिकली आइडेंटिकल कॉपी बनाने की प्रक्रिया को हम Cloning कह रहे हैं। ओके, और ये जो आपकी Cloning के थ्रू जो इंडिविजुअल्स हमें मिलते हैं, जैसे कि जीन हो गया जो जेनेटिकली सिमिलर हैं, या टिश्यू या सेल या ऑर्गेनिज्म, जो भी जेनेटिकल सिमिलर ऑब्जेक्ट्स हमें मिलते हैं इस Cloning प्रक्रिया के थ्रू वो clones कहलाएंगे। ओके, और हर्बर्ट जे वेबर ने ये सबसे पहले क्लोन टर्म को कॉइन किया था। यहाँ पे Cloning प्रक्रिया एनिमल्स में हम दो तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। देखो, प्लांट्स में काफ़ी इजी होता है Cloning प्रोसेस को मॉडिफाई करना, क्योंकि प्लांट्स नेचुरली भी clones प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन एनिमल्स में ये प्रक्रिया, ये Cloning, clones बनाने की प्रोसेस काफ़ी जटिल होती है। यहाँ पे ये Cloning जो एनिमल्स में हम कर सकते हैं वो दो प्रकार से कर सकते हैं। पहली है एम्ब्रियो ट्विनिंग के थ्रू और दूसरी है सोमेटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफ़र के थ्रू। ठीक है, एम्ब्रियो ट्विनिंग क्या चीज़ है? एम्ब्रियो ट्विनिंग जैसे नाम से ही समझ में आ रहा होगा, एम्ब्रियो को हम जुड़वा एम्ब्रियो में बदल देंगे। तो एक भ्रूण था, एक एम्ब्रियो था, उसको अर्ली एम्ब्रियोनिक कंडीशन में यानी कि अप टू मोरुला कंडीशन तक हम अगर उस भ्रूण को, उस एम्ब्रियो को दो इक्वल हाफ्स में तोड़ दें या बांट दें या फिर, तो हमें क्या मिल जाएंगे? दो भ्रूण मिल जाएंगे। और जब हमें दो अलग-अलग भ्रूण मिल जाएंगे, दो अलग-अलग एम्ब्रियो मिल जाएंगे, तो जब हम उन दो अलग-अलग एम्ब्रियो को ट्रांसफ़र करेंगे किसी भी मदर के यूटेरस में, सरोगेट मदर के यूटेरस में, तो हमें दो अलग-अलग एनिमल्स मिलेंगे और दोनों जो एनिमल्स होंगे उनके पास जेनेटिकली आइडेंटिकल, अ, कॉपीज़ होंगी किसकी? जीन्स की, ठीक है ना, उनके पास जीन्स की सिमिलर कॉपीज़ प्रेजेंट होंगी। तो इस तरीके से हमने एम्ब्रियो ट्विनिंग करके दो, अ, सिमिलर इंडिविजुअल्स क्रिएट किए, ठीक है। अभी यहाँ पे एम्ब्रियो ट्विनिंग करने के लिए हम क्या करते हैं, तो बेसिकली हम कोई फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल मेथड अप्लाई करते हैं। मोस्टली यहाँ पे फिजिकल मेथड्स को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है, ठीक है। और क्या करते हैं हम, जो अर्ली एम्ब्रियो है उसको आइदर नीडल के थ्रू पियर्स कर लेते हैं अर्ली एम्ब्रियोनिक कंडीशन में, और या फिर हम सर्टेन टाइप ऑफ केमिकल्स का इंसर्ट कर देते हैं ताकि वो दो इक्वल हाफ में टूट जाए, ठीक है। और, अ, इसके अलावा हम उसे प्रॉपर न्यूट्रिएंट सप्लाई भी देते हैं। तो ये सारा जो एम्ब्रियो ट्विनिंग का काम है ये अर्ली एम्ब्रियोनिक कंडीशन में ही होगा और इन विट्रो कंडीशन में ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है somatic cell nuclear transfer technique. इसे हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इसमें हम क्या करते हैं, सोमेटिक किसी भी बॉडी सेल, किसी भी एनिमल के बॉडी सेल जिन्हें हम सोमेटिक सेल कह रहे हैं, जिनमें टोटल पोटेंशियलिटी नहीं पाई जाती है, उन सोमेटिक सेल्स को हम क्या करते हैं, आ, उन सोमेटिक सेल्स के न्यूक्लियस हम ले लेते हैं और उस सोमेटिक सेल के न्यूक्लियस को अब हम क्या करते हैं, किसी भी आइदर फर्टिलाइज्ड और अनफर्टिलाइज्ड एग के अंदर उस सोमेटिक सेल के न्यूक्लियस को ट्रांसफ़र करते हैं। ये ध्यान रहे कि वो जो आपने फर्टिलाइज या अनफर्टिलाइज एग लिया है वो ई न्यूक्लिएटेड हो, उसका न्यूक्लियस, अ, या उसका कंप्लीट डीएनए कंपोनेंट रिमूव कर दिया गया हो। ओके, अभी यहाँ पे जो भी हमें somatic cell nuclear transfer technique से clones मिलते हैं वो हमें ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं बजाय के एम्ब्रियो ट्विनिंग प्रोसेस के, ठीक है। हम ज़्यादा से ज़्यादा somatic cell nuclear transfer technique से ज़्यादा से ज़्यादा clones बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पे अगेन दोनों प्रोसेस में क्या करना है, इन विट्रो कंडीशन ही अप्लाई करनी है। तो these are the methods of artificial cloning. Okay, और यहाँ पे अभी थोड़ी सी हिस्ट्री समझते हैं Animal clones के बनने की, ठीक है। यहाँ पे किन किन स्पीसीज़ के ऊपर Cloning सक्सेसफुल रही है हम उन्हीं का मेंशन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्रॉग्स का क्लोन बनाया गया 1952 में, जो कि रॉबर्ट ब्रिग्स और थॉमस जे किंग के द्वारा बनाया गया, ठीक है। रॉबर्ट ब्रिग्स और थॉमस जे किंग के द्वारा बनाया गया और ये आपके इनके द्वारा बनाया गया और इनके थ्रू इन्होंने क्लोन किया नदर्न लेपर्ड फ्रॉग्स को। दूसरा clones 1963 में clones बनाए फिशेस के और ये टोंग डिजो द्वारा बनाए गए, जो कि पहले क्लोन फिश थे। ओके, नेक्स्ट है शीप। तो शीप के clones तो आपको पता ही है बेसिकली, डॉली एक आपका प्रॉपर एनिमल क्लोन है जो कि शीप है। इसी तरीके से डॉली से पहले जस्ट एक, एक साल पहले, डॉली बनाने से एक साल पहले मेगन और मोरैग नाम के दो और शीप्स जो थे उनको भी डेवलप किया गया था इसी टेक्निक के थ्रू। लेकिन यहाँ पे डिफरेंस बस इतना है, डॉली पहली एनिमल क्लोन है जो सोमैटिक सेल के थ्रू बनाई गई थी, सोमैटिक सेल के न्यूक्लियस को ट्रांसफ़र करके बनाई गई थी, जबकि मेगान और मोरैग का जो न्यूक्लियस का सोर्स था वो आपके अनडिफरेंशिएटेड एम्ब्रियोनिक कंडीशन के सेल्स थे, ठीक है ना। तो जो मेगन और मोरैग है उससे जो उसके लिए मेगन और मोरैग को बनाने के लिए जो हमने न्यूक्लियस लिया था वो किससे लिया था, सोमैटिक सेल से नहीं लिया था, एम्ब्रियोनिक सेल से लिया था, ठीक है ना। तो एम्ब्रियोनिक सेल से यहाँ पे न्यूक्लियस ट्रांसफ़र किया गया साइटोप्लाज्म में, एग में, और तब मेगन और मोरैग बने थे। जबकि डॉली बनाने के लिए somatic cell nuclear transfer technique इस्तेमाल की गई थी। ओके, नेक्स्ट है माइस, पहला ट्रांसजेनिक माइस जिसे मासा नाम दिया गया 1986 में बना। इसी तरीके से रेसस मंकीज़ जो कि टेट्रा है, ये पहला रेसस मंकी था जो 2000 में बना और 2000 के एंड तक आते आते पिग का भी क्लोन बन गया था, ठीक है। गौर जो है ये आपके एक तरीके की वाटर बफलोज होती हैं, ये आपकी इंडेंजर्ड स्पीसीज़ हैं। तो इंडेंजर्ड स्पीसीज़ का भी पहला क्लोन जो था वो 2001 में बनाया गया। सक्सेसफुली जो clones बनाए गए उन्हीं का मेंशन कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो नेक्स्ट कैटल का भी यहाँ पे क्लोन बनाया गया जिनके नाम थे अल्फ़ा और बीटा। कैट जो होती है आपके डोमेस्टिक एनिमल्स, उनका पहला सक्सेसफुल क्लोन जो बना था उसे सीसी कैट कहा गया या कॉपी कैट कहा गया। उसके बाद लिटिल निकी भी बनी और ये आपके पहले लिटिल निकी जो थी वो पहली कमर्शियल रीजन से प्रोड्यूस की गई कैट क्लोन थी। ओके, सीसी कैट क्या थी? पहली कैट क्लोन थी, जबकि लिटिल निकी कमर्शियल पर्पज से प्रोड्यूस की गई पहली कैट थी, क्लोन थी, ठीक है, कैट क्लोन थी। नेक्स्ट रैट, रैट का जो आपका क्लोन बना वो 2003 में सक्सेसफुली बनाया गया, जिसका नाम रैल्फ था। इसी ढंग से म्यूल, म्यूल का जो क्लोन बना वो इडाहो जेम था, ठीक है। जो कि म्यूल क्या है, जो कि आपकी हॉर्स फैमिली के clones मेंशन किए जाते हैं। नेक्स्ट था हॉर्स, जो कि नाम दिया गया जिसे प्रोमेटिया, ये पहला हॉर्स क्लोन था। म्यूल एक हॉर्स और डंकी के फ्यूजन से जो बनता है उसे म्यूल कहते हैं। ओके, यहाँ पे फिर डॉग, डॉग में स्नपी बनाया गया, सबसे पहला डॉग क्लोन था 2005 में। फिर वुल्फ के clones थे वो आपके स्नू वुल्फ और स्नू वुल्फी नाम दिया गया, और ये आपके पहले दो फीमेल वुल्फ्स थे जो 2005 में बने। इसी रंग से वाटर बफलोज जो थी, ये इंडिया के करनाल में जो आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट है NDRI, national dairy research institute, वहाँ 2009 में पहली वाटर बफलो जिसका नाम समरूपा रखा गया उसका भी क्लोन बनाया गया। तो ये, लेकिन ये जो समरूपा थी ये लंग इन्फेक्शन के कारण कुछ ही दिनों में मर गई। 5 दिन बाद ही ये समरूपा की डेथ हो गई थी, just because of lung infection. Okay, next है कैमल। कैमल में इंजाज पहला कैमल क्लोन बनाया गया। इसी ढंग से पश्मीना गोट का क्लोन था नूरी, और मकाक मंकी का क्लोन था जोंग जोंग और हुआ हुआ। और इसी ढंग से हमने 2019 में अभी करंटली क्रिस्पर कैस नाइन टेक्निक के थ्रू जीन एडिटिंग करते हुए ही जियांक्यू नाम के साइंटिस्ट ने पहले human babies, genetically modified human babies design किए, जिनका नाम लूलू और नाना है। देखो बेसिकली क्या है, ह्यूमंस के ऊपर मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ में ह्यूमन Cloning जो है वो काफ़ी हद तक बैन है, ठीक है, मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ में। लेकिन कुछ कंट्रीज़ में बैन नहीं है, तो वहाँ साइंटिस्ट इस पे प्रोसेस करते हैं। और ये जो क्रिस्पर कैस नाइन टेक्निक है, अभी जो नोबेल मिला है वो इसी टेक्निक को मिला है केमिस्ट्री का। ओके, तो इसे भी हम समझेंगे कभी बाद में। नेक्स्ट है types of clones की बात करें तो नेचुरल Cloning और आर्टिफिशियल Cloning, दो टाइप्स की Cloning यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं हम। आर्टिफिशियल और नेचुरल जैसे नाम से ही पता चल रहा होगा, सो सिंपल। नेचुरल Cloning जो नेचर में प्रेजेंट होगी, आर्टिफिशियल जो हम करेंगे, जो मैन मेड होगी, जो हमारे थ्रू अप्लाई की जाएगी। आर्टिफिशियल Cloning में आती है जीन या मॉलिक्यूलर Cloning, नेक्स्ट रिप्रोडक्टिव और ऑर्गेनिज्म Cloning, और तीसरी आती है थेरेप्यूटिक Cloning. ओके, नेचुरल Cloning जो नेचर में प्रेजेंट होगी ये अचीव होती है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू। ये अचीव होगी किस किस एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन टेक्निक के थ्रू, तो यहाँ पे स्पोर की फॉर्मेशन के थ्रू ये होती है, बाइनरी फिजन के थ्रू, बडिंग, फ्रेगमेंटेशन, पार्थिनोजेनेसिस, इन सब के थ्रू नेचुरल Cloning होती है। और साथ साथ में नेचर में आइडेंटिकल clones की फॉर्मेशन भी देखी जाती है जो कि, अ, नेचुरल clones के एग्जाम्पल हैं। ठीक है, जो आइडेंटिकल ट्विंस होते हैं वो भी नेचुरल क्लोन के एग्जाम्पल होते हैं। स्पोर फॉर्मेशन जो है वो clones प्रोड्यूस करता है प्लांट्स, एल्गी, फंजाई और प्रोटोजोआ में। बाइनरी फिजन के थ्रू हमें clones मिलते हैं बैक्टीरिया में, जिसमें बैक्टीरियल डीएनए रेप्लिकेट हो जाता है टू और टू इक्वल हाफ्स में हमें, अ, रेप्लिकेटेड डीएनए एक नई वर्जन में मिल जाता है, जिससे हमें टू आइडेंटिकल सेल्स मिल पाते हैं। ठीक है ना। तो बडिंग जो है, बडिंग में क्या होता है, ये, अ, बॉडी के जो पेरेंट बॉडी है उसके ही बॉडी पार्ट पे एक आउटग्रोथ नज़र आने लगता है। ये भी आपका एक तरीके का, अ, नेचुरल क्लोन के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट, अ, फ्रेगमेंटेशन। तो फ्रेगमेंटेशन में बॉडी में डिफरेंट, अ, जो इंडिविजुअल की बॉडी है उसमें डिफरेंट पीसेस हो जाते हैं और ये डिफरेंट पीसेस टूट के अलग हो जाते हैं और हर एक इंडिविजुअल, हर एक फ्रेगमेंट एक इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट करता है later, later phases of life में। ओके, इसी ढंग से पार्थिनोजेनेसिस की बात करें तो कई सारे हम जो लोअर वर्टिब्रेट्स हैं और आपके, अ, प्लांट्स हैं और कई सारे इनवर्टिब्रेट्स जो हैं उनमें पार्थिनोजेनेसिस देखी जाती है। पार्थिनोजेनेसिस के थ्रू किसी भी अनफर्टिलाइज्ड ओवम को हम, अ, रिप्रोड्यूस करा सकते हैं एक इंडिविजुअल की फॉर्म में। ओके, तो मोस्ट ऑफ द, अ, इंसेक्ट्स में ये देखा जाता है। अब यहाँ पे मॉलिक्यूलर Cloning क्या है, तो मॉलिक्यूलर Cloning जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है, मॉलिक्यूल्स में जब हम Cloning करेंगे, यानी कि मॉलिक्यूल्स में किस मॉलिक्यूल में करेंगे, तो ऑब्वियसली जो जीन्स को रिप्रेजेंट करेगा मॉलिक्यूल उसमें करेंगे। तो डीएनए की यहाँ पे हम मल्टीपल कॉपीज़ बना लेते हैं और वो सारी कॉपीज़ जो होती हैं वो आइडेंटिकल होनी चाहिए। ठीक है, तो जब भी हम डीएनए की या जीन की या कंप्लीट क्रोमोसोम की आइडेंटिकल कॉपीज़ बनाते हैं तो हमें, हम उस टेक्निक को कहेंगे मॉलिक्यूलर Cloning. इस टेक्निक को मॉलिक्यूलर Cloning के अलावा जीन Cloning या क्रोमोसोमल Cloning भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है, या डीएनए Cloning भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है ऑर्गेनिज्म Cloning. तो ऑर्गेनिज्म Cloning जिसे हम रिप्रोडक्टिव Cloning भी कहते हैं, इसके थ्रू हम एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म की आइडेंटिकल कॉपी जब हम प्रोड्यूस करते हैं पूरे के पूरे ऑर्गेनिज्म की, तो उसे हम ऑर्गेनिज्म Cloning कहते हैं। ठीक है, और जैसे इसमें डॉली एक एग्जाम्पल है ऑर्गेनिज्म Cloning का।
नेक्स्ट है थेरेप्यूटिक Cloning. तो थेरेप्यूटिक Cloning में थेरेपी के लिए हम clones बनाते हैं, ठीक है ना। जीन थेरेपी के लिए हम clones बनाते हैं, किसी भी डिजीज़, डिफेक्ट या डिसऑर्डर को क्योर करने के लिए हम यहाँ पे clones बनाते हैं। इन clones को हम बेसिकली डिज़ाइन करते हैं स्टेम सेल टेक्निक के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्टेम सेल्स की मदद से clones बनाते हैं। मोस्टली ह्यूमन एम्ब्रियोज में हम ये Cloning टेक्निक यूज़ करते हैं for curing the particular genetic disorders. Okay, तो these are all the types of cloning present in artificial cloning methods. Okay, next हम इन तीनों टेक्निक्स को, मॉलिक्यूलर, ऑर्गेनिज्म और थेरेप्यूटिक Cloning को डिटेल में पढ़ेंगे।